देखिये दोस्तों क्या हुआ जब एक सेर एक नदी में पानी पीने जाता है जैसे ही वो अपना मूँ पानी पीने के लिए नदी में डालता है तभी उसे बहाँ पर मानस गंद आने लगती है और वो तुरंत अपने आसपास देखता है लेकिन उसे बहाँ पर कोई दिखाई नहीं देता और वो तुरंत एक उची सी चट्टान पर चड़ जाता है और फिर उसे एक भागता हुए बैक्ति दिखाई देता है और फिर वो सेर उसका सिकार करने के लिए तुरंत उसके पीछे भागता है और जैसे ही वो सेर उस बैक्ति को पकड़ने वाला ही था अभी वो डाल देता है लेकिन सेर फिर भी नहीं मानता लेकिन दोस्तों सेर को भी क्या पता था यह आगे चलकर हमारा ही सिकार हो जाएगा दोस्तों जैसे ही सेर सिकारी के पीछे भागता हुआ आता है वो सिकारी तुरंत पिंजड़ा बंद कर देता है और सेर उसमा फस जाता है सेर क अपने आप पर कुछ ज़्यादा ही गमंड आ गया था